हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का 4 मार्च को अंग्रेज़ी का पेपर है, तो ये एक प्रकार का 2024 का इंग्लिश का viral paper है। तो इस पेपर का आप लोग हल देख के ज़रूर जाइएगा। यहाँ पे आप सभी को इस प्रकार से आप सभी को जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं सभी आपको कराने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो को आप एक सेकंड के लिए आप स्किप मत कीजिएगा। आज के रात आप इस पेपर को देख के 3 मार्च के रात को भी आप देख के इस पेपर को चले जाते हैं, तो 4 मार्च को आपको इसमें से maximum question same to same देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पे देखिए कि आपका जो टाइम है मिलेगा थ्री आवर फिफ्टीन मिनट का समय मिलेगा, मतलब तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय मिलता है पेपर को हल करने के लिए, जिसमें से सत्तर नंबर रहता है आपका इसका मैक्सिमम मार्क, यानी पूर्णांक टोटल कितना रहेगा सत्तर नंबर का रहता है। इसके कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन दिए रहते हैं जो आपको बता देते हैं। देखिए जनरल इंस्ट्रक्शन में क्या होता है कि पंद्रह मिनट जो रहता है आपको क्वेश्चन पेपर पढ़ने के लिए समय दिया जाता है और जितने भी क्वेश्चन इसमें है आपको करना कंपलसरी है, अनिवार्य है। ये जो प्रश्न पत्र होता है आपका दो पार्ट में, पार्ट ए और पार्ट बी में विभाजित होता है। पार्ट ए में बीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होता है और पार्ट बी में जो होते हैं आपके डिस्क्रिप्टिव टाइप पचास नंबर के क्वेश्चन होते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए पार्ट ए के जो बीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं इसका आंसर जो आपको होता है ओ एम आर सीट पर देना रहता है। ओ एम आर सीट एक बार भरने के बाद उस पर आपको किसी प्रकार का इरेजर, कट या वाइटनर का प्रयोग नहीं करना रहता है। पार्ट बी जो होता है इसमें डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन होते हैं। अगला निर्देश में जो दिया है आपका कि marks are indicated against each question, प्रत्येक क्वेश्चन के सामने वो कितने नंबर का प्रश्न है आपका इंडिकेट किया रहता है। ये इसके कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन थे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे आप सभी को बताते हैं पार्ट ए, और पार्ट ए के क्वेश्चन जो होते हैं बहुत ज़्यादा सिंपल होते हैं। ठीक है, देखिए पार्ट ए में जितने भी क्वेश्चन होते हैं सिंपल होते हैं और आपको बहुत ट्रिकी माध्यम से आपको ये पेपर हल कराने वाले हैं, तो आप इस पेपर को बस देखिए। पहला एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन से थ्री तक। Read the following passage carefully and choose the correct option to answer the question that follow. यानी कि आपको ध्यान से क्वेश्चन पेपर को पढ़ना है, फिर इससे संबंधित जो आपका प्रश्न पूछा गया उसका आंसर देना है। देखिए आपके सामने इस प्रकार से ये आपका एक पैसेज देगा, इस पैसेज से संबंधित आपसे तीन प्रश्न पूछता है। तो आप चाहे तो इस पैसेज को पहले पढ़ लीजिएगा तब प्रश्न को पढ़िएगा, लेकिन आप सभी को कहते हैं कि पहले आप हमेशा क्वेश्चन को पढ़िए, फिर इसके बाद पैसेज में उसका आंसर आप ढूंढिए। आपको इसका हिंदी जानने की भी ज़रूरत नहीं है, बहुत सिंपल तरीका से आपको बताने वाले हैं।
देखिए पैसेज से संबंधित जो प्रश्न है, पहले प-, प्रश्न को देखते हैं, इसके बाद आपको पैसेज दिखाएंगे, उस पैसेज में आंसर निकाल के आपको बताएंगे। Who is the person likely to take more time to do work, ठीक है, ये हो गया। अब ये आपके सामने इसका क्या दिया है, ऑप्शन दिया है। आपको एक बार ऑप्शन को ध्यान से पढ़ लेना कि एक बिजी मैन होगा, ए मैन ऑफ लेस्योर होगा, एन एल्डरली पर्सन होगा, एन एग्जॉस्टेड पर्सन होगा। अब देखिए ये देख लीजिए, अब प्रश्न में देखिए हु शब्द खोजिएगा और ये खोजिएगा कि लाइकली मोर टाइम कहाँ पे दिया है, बस, और इसके आगे इन शब्दों में से खोजिए कौन सा शब्द आपको मिल रहा है, बस वही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए पैसेज दिखाते हैं। देखिए पैसेज है, पैसेज जब यहाँ से ध्यान से देखते हुए चले जाएंगे, जैसे work expand so as to fill to the time available for its complete completion, the general recognition of this fact so in the proverbial phrase, इस तरह पढ़ते, ठीक है, पढ़ते चले आएंगे। देखिए आपको मिल गया हु, फिर इसमें उसमें दिया टाइम, तो हु टाइम मिला, स्पेयर भी मिल गया। इसके आगे देखिए पढ़े ई एल्डरली, ये ऑप्शन में था ना एल्डरली, और जहाँ भी ऑप्शन में एल्डरली नजर आएगा वही वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं ऑप्शन को। देखिए अब एल्डरली, देखिए एल्डरली सिर्फ एक जगह दिया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए आपको मोर टाइम, इसके आगे शब्द सिर्फ यही मिला था, आगे और पीछे देखा जाता, आगे पीछे शब्द में सिर्फ आगे यही एल्डरली शब्द मिला है, इसलिए इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए दूसरा नंबर का, what does the expression pillar parks stand for, यानी पिलर पार्क जो स्टैंड फॉर किस पे है ना, ये बताना है। तो ये तो जाहिर सी बात आप इसको ऑप्शन देख के ही बता, पिलर टाइप पोस्ट पार्क्स पे होता है, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन तुरंत दे दीजिएगा। अगला देखिए तीसरा नंबर का, कि which word in the passage is opposite, opposite बताना है वर्ड आइडल। आइडल मतलब होता है साधारण, तो आइडल का मतलब आपको अपोजिट बताना है कि आइडल का अपोजिट क्या होगा। अब यहाँ पे आपका दिया है बिजी, एल्डरली, लेबोरियस या नाटी। देखिए आइडल का जो अपोजिट होगा आपका क्या होगा, बिजी हो जाएगा। आइडल का अपोजिट क्या होगा, बिजी मैन हो जाएगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि आइडल का जो होता है अपोजिट बिजी हो जाएगा ना। आइडल मतलब होता है साधारण या सामान्य मान सकते हैं, और बिजी मतलब बहुत बिजी रहता है, बिजी मान सकते हैं इसका, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगला नंबर का क्वेश्चन, देखिए चौथा नंबर का आपका है कि वी मस्ट हेल्प पुअर। अब यहाँ पे दिया है कि ए भरा जाएगा, मतलब आर्टिकल दिया है कि ए द एन में से क्या भरा जाएगा। देखिए पुअर से पहले हमेशा द आता है, तो we must help the poor, तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा, बी वाला होगा, यानी कि यहाँ पे द भरा जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये सब ग्रामर से आपके क्वेश्चन है।
इफ़ यू वर्क हार्ड, यानी कि यदि तुम कठिन परिश्रम करोगे, यू विल पास, यानी कि ये वाक्य आप बार बार पढ़ते होंगे, you if you work hard यानी तुम कठिन परिश्रम करोगे तो यू विल पास, यानी तुम पास हो जाओगे। तो यहाँ क्या भरा जाएगा, बी विल भरा जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। देखिए छठा नंबर का question, rearrange the following words clusters to make meaningful sentence, यानी यहाँ पे दिया है आपका, यहाँ पे आपको मीनिंगफुल सब बनाना है। तो सबसे पहले देखिए द रोड दिए of obey we rules the must. तो सबसे पहले आपका क्या होगा, पहले सबसे पहले सब्जेक्ट होता है, तो सब्जेक्ट क्या है आपका, वी है, तो सबसे पहले वी वाला, तो ये पहला वाला तो ऑप्शन इसी तरह कट जाएगा, इसका मतलब तीनों में से कोई सही होगा। इसके बाद तुरंत वी के बाद आपका क्या होता है, आपका हेल्पिंग वर्ब होता है। तो हेल्पिंग वर्ब में क्या है, मस्ट इसमें दिया है ना, तो इसका मतलब हुआ कि वी मस्ट होगा, तो इसका मतलब ये बी वाला ऑप्शन सही गलत हो जाएगा, इसलिए कि वी के बाद ओबे दिया है तो ये गलत हो जाएगा। अब यहाँ पे we must obey the rules of the road होगा या we must obey the road of the rules. देखिए ये क्या है कि यहाँ पे we must obey the road of the rules कोई सेंटेंस नहीं वाक्य बैठता है, तो we must obey the rules of the road होगा ना, ये आपका रोड के नियम हो जाएंगे। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका सही हो जाएगा। तो we must obey the rules of road होगा, तो रूल्स ऑफ रोड होता है ना, कि रोड ऑफ रूल्स नहीं होता है, रूल्स ऑफ रोड होता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए सातवां नंबर का, he bought a beautiful dress, identify the word beautiful. तो ब्यूटीफुल पूछ रहा है कि ब्यूटीफुल यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे आप सभी को बता देते हैं कि ब्यूटीफुल आपका एक एडजेक्टिव होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये वर्ब तो है नहीं, प्रीपोजिशन भी नहीं है और कंजक्शन तो अदम से नहीं है। तो ब्यूटीफुल क्या है आपका एक एडजेक्टिव। एडजेक्टिव का मतलब होता है कि जब नाउन की विशेषता जो शब्द बताते हैं वो क्या कहलाते हैं, एडजेक्टिव कहलाते हैं। तो देखिए ड्रेस है, ड्रेस की विशेषता बता रहा है कि खूबसूरत है, इसका मतलब यहाँ पे ब्यूटीफुल क्या हो जाएगा, एडजेक्टिव हो जाएगा। अब देखिए आठवां नंबर का कि which of the following words misspelled बताना है, यानी कि इसमें से स्पेलिंग किसका गलत है ये बताना है ना। देखिए कंट्री, कंट्री की स्पेलिंग सही है, ऑनेस्ट का स्पेलिंग सही है, हंगरी का स्पेलिंग सही है, तो इसका मतलब सिर्फ एक ही बच रहा है असिस्टेंट, यहाँ पे इसका जो स्पेलिंग है गलत है, ठीक है। असिस्टेंट में यहाँ पे ई की जगह पे ए होना चाहिए, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए अब यहाँ पे पैसेज से संबंधित आपसे प्रश्न फिर पूछ रहे थे, देखिए पैसेज से आंसर आपका निकालना बहुत आसान होता है, चाहे तो आप एक बार पैसेज स्टार्टिंग पढ़ लीजिए तब क्वेश्चन को पढ़िएगा, चाहे क्वेश्चन को पहले पढ़ लीजिए तब उसके बाद पैसेज को पढ़िएगा। तो यहाँ पे पहले आप सभी को पहले क्वेश्चन बताते हैं, क्वेश्चन को बताने के बाद पैसेज में आप सभी को बताते हैं कैसे आंसर निकालेंगे।
The moment the letter fell into the mail box who went to open it, ये आपके सामने चार ऑप्शन है। अब क्या करेंगे, इस वाक्य को खोज खोजेंगे यहाँ पे। देखिए आप पढ़ते चले आइएगा, जब पढ़ते पढ़ते आप आएंगे लास्ट में तो आप सभी को बताते हैं कि कहाँ पे मिलेगा। देखिए मोमेंट लिखा है तो द मोमेंट मिला ना, the moment the letter fell into the mail box the post master went to open. तो यहाँ पे क्या है, पोस्ट मास्टर, तो इसका सही जब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा, द पोस्ट मास्टर होगा ना। यानी कि यहाँ पे है कि जो आपका मेल बॉक्स था उसको किसने खोला था, तो किसने खोला था, तो पोस्ट मास्टर ने खोला था। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। इसी प्रकार अगला देखिए, How much money did Lencho get, यानी कि लेंचो ने कितना रुपया पाया, कितना पैसा पाया था। तो देखिए आप जब इसके आगे पढ़ते हुए चले आ जाएंगे तो यहाँ पे देखिए सेवेंटी पैसेस, सेवेंटी पैसेस, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आप एक बार पैसेज को ध्यान से पढ़ लीजिएगा, आप पढ़ेंगे तो उसमें ये शब्द आपको मिलेगा, जब मिलेगा आप तुरंत आंसर निकाल सकते हैं। समझ में आ गया ना। तो आप जरूर पैसेज को क्या ध्यान से पढ़ के उसका आंसर जैसे आपको बता रहे हैं इस तरह आप निकाल सकते हैं। आपको हिंदी जानने की भी आवश्यकता नहीं है, आप आसानी से आंसर निकाल सकते हैं। देखिए यहाँ पे ग्यारह नंबर का, where was Lencho's house situated, यानी कि लेंचो का जो घर है कहाँ पर सिचुएटेड, मतलब कहाँ पे स्थित था ना, मतलब लेंचो का घर जो है कहाँ पे स्थित था, at the bottom of the hill, ये आपके बुक का है, ठीक है। मतलब कि ये bottom of the hill, hill मतलब पहाड़ी के नी बीच में, मतलब नीचे, बॉटम में नीचे, at the top of the low hill यानी पहाड़ी के टॉप पर था, at the top of a plateau या इन ए सिटी, या सिटी में था। तो आप सभी को पता है कि पहाड़ी के टॉप पर था, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये आपके बुक का बुक पढ़े रहेंगे तभी इसका आंसर आप आसानी से दे सकते हैं। अगला देखिए, what was Gautam Buddha early name, यानी कि गौतम बुद्ध का ईयरली बचपने का नाम क्या था। तो आप सभी को पता है कि उनका नाम क्या था बचपने का, तो सिद्धार्थ था। तो क्या था, सिद्धार्थ। इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा सिद्धार्थ, ठीक है। ये आप सभी के बुक का है, आप बुक पढ़े होंगे तो उसमें ये प्रश्न आप देखे होंगे, ठीक है। तेरह नंबर देखिए कि which party did Mandela join, यानी कि जो मंडेला था वो किस पार्टी को ज्वाइन किया था। इसका मतलब ये है इंडियन नेशनल कांग्रेस को, या अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस को, या नेशनल अफ्रीकन पार्टी को, या he did not join any party, यानी वो किसी भी पार्टी को ज्वाइन नहीं किया था। तो मंडेला किसको किया था, तो अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस को ही ज्वाइन किया था। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका क्या है, सही हो जाएगा। अब देखिए अगला फिर आपका इस टेक्स्ट से संबंधित आपका यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है, आपको यहाँ पे चार लाइन दिया, इसको पढ़िए, इससे संबंधित आप प्रश्न का आंसर बताइए। बहुत सिंपल ये भी होता है, बस आप देखते चले जाइए, आपका आंसर बहुत सिंपल तरीका से निकलता चला जाएगा। चौदह नंबर का देखिए, who was sitting on the tree, and यहाँ पे पूछ रहा है कि who was sitting on tree, and जो पेड़ है उसके ऊपर कौन बैठा था। अब यहाँ पे आप देखिए ये जो चार लाइन दिया है इसका पढ़िए, पढ़ने के बाद इसका आंसर दिए। The way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. तो कौन बैठा है, बस क्रो की बात हो रहा है, यहाँ पे क्रो शब्द दिया है, इसका मतलब यहाँ पे सही जवाब जो होगा क्रो ही होगा, ठीक है। तो ट्री के ऊपर कौन बैठा है, तो क्रो बैठा है, तो आपको इसका हिंदी निकालने की जरूरत नहीं है, आप आसानी से शब्दों को पकड़िए, आंसर दीजिए, ठीक है। अगला देखिए पंद्रह नंबर का, where was the poet standing, यानी पोएट कहाँ पे स्टैंड, मतलब पोएट कहाँ खड़ा है था। अब देखिए पोएट कहाँ खड़ा था, तो आपको यहाँ पे हिंदी जानने की भी ज़रूरत नहीं है, बस यहाँ पढ़ते चले आइए। Shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. अब देखिए हेमलॉक ट्री के पहले ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए, अंडर ए नीम ट्री, यहाँ नीम ट्री का नाम तो दिया ही नहीं है तो ऑप्शन कट जाएगा। अंडर ए पीपल ट्री, यहाँ पीपल का नाम कहीं पे है ही नहीं तो इसलिए इस तरह ऑप्शन कट जाएगा। अंडर ए हेमलॉक ट्री, यहाँ पे हेमलॉक दिया तो इसका मतलब बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ये बताइए कि आपको जितने भी पैसेज बता रहे हैं, क्या पैसेज में आपको आंसर जानना, मतलब हिंदी उसका जानना जरूरी है, तो हिंदी एकदम जानने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ पढ़िए, उसमें शब्दों को पकड़िए, आंसर दीजिए, बस इतना ही काम आपको करना है, ठीक है। आपको वहाँ पे बैठ के हिंदी नहीं निकालना है बोर्ड के एग्जाम, बस आपको आंसर सटीक आना चाहिए। तो आपको आंसर निकालने का सटीक तरीका आपको समझा रहे हैं, ये तरीका आप सीख लीजिए, ठीक है। इसलिए बार बार बोल रहे हैं कि वीडियो का आप लास्ट तक जरूर देखिए। देखिए जिस प्रश्न का आपको हिंदी बताने लायक उस प्रश्न का हिंदी बता रहे हैं, जिसका तो पैसे से आंसर निकलेगा तो उसका हिंदी जान के आप क्या करेंगे, तो हिंदी जानने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए यहाँ पे जैसे सोलह नंबर का है, what was Bholi's real name. अब यहाँ पे हिंदी इसका थोड़ा सा जान सकते हैं कि भोली का रि-, रियल नाम क्या था, तो ये आपके बुक का है, आप बुक पढ़े होंगे तो आप आसानी से आंसर दे सकते हैं कि भोली का जो रियल नाम था क्या था। तो भोली का जो रियल नाम था सुलेखा था। तो इसमें सुलेखा ऑप्शन में देखिए तो सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा कि भोली का जो रियल नाम था क्या था, सुलेखा था। अगला देखिए सत्रह नंबर का, ठीक है, कि हु वाज ट्रिकी, यानी ट्रिकी कौन था। यहाँ पे बता रहे हैं ट्रिकी कौन था, एक कैट यानी एक बिल्ली, एक मंकी या एक डॉग या एक रैबिट। तो आप इस चैप्टर को पढ़े होंगे बुक, तो ट्रिकी किसका नाम था, तो ये था आपका एक डॉग का। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन है। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का कि what did Hari Singh want from Anil, यानी हरि सिंह अनिल से क्या कराता था, मतलब क्या कराता था, तो वर्क मतलब कोई काम, या मनी या होम या इटेबल्स था। तो क्या कराता था, वर्क मतलब काम कराता था। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए Ebright was born at, तो यहाँ पे लाइव पूल होगा, लाइव लंदन होगा, रीडिंग होगा या ऑक्सफोर्ड होगा। तो यहाँ पे आप सभी को पता है कि ये बुक का आपका क्वेश्चन है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रीडिंग हो जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए 20 नंबर का, ठीक है, कि मटिल्डास हस्बैंड वाज, यानी मटिल्डा के जो हस्बैंड थे कौन थे, यानी एक मिनिस्टर थे या एक बिजनेसमैन थे या एक ऑफिसर थे या एक पेटी क्लर्क थे। तो क्या थे मटिल्डा के हस्बैंड, तो एक पेटी क्लर्क थे। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जितने भी बुक के क्वेश्चन है आप बुक पढ़े रहेंगे तभी आप आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है पार्ट बी, जहाँ से आपके 50 नंबर के क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। अब यहाँ से ये रीडिंग है, 20 नंबर 1 का आपका क्वेश्चन है कि रीड द फॉलोइंग पैसेज। आपको यहाँ पे पैसेज देता है और इससे संबंधित आपसे क्वेश्चन पूछता है। इस पैसेज को ध्यान से पढ़िएगा और यहाँ से आपसे इस पैसेज से संबंधित 4 क्वेश्चन पूछता है, जो आपके प्रत्येक क्वेश्चन 2, 2 4, 2 6, 1 7, यानी टोटल 7 नंबर का प्रश्न रहता है आपका पैसेज से। देखिए पहला है कि what role does poverty play in the education of girl. तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ से लेके यहाँ तक ध्यान से पढ़ना है और इन शब्दों को खोजना है कि रोल कहाँ पे लिखा है, पॉवर्टी प्ले कहाँ पे लिखा है, एजुकेशन ऑफ गर्ल कहाँ पे लिखा है। जहाँ पे एजुकेशन ऑफ गर्ल लिखा होगा वही लाइन आपका पूरा सेम टू सेम क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो आप यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक पढ़िएगा, आपको इसका आंसर निकालना सटीक तरीका से आपको बताएं। अभी तक नहीं पढ़े हैं तो आप जाके वीडियो प्लेलिस्ट से देख सकते हैं, उसमें इन सभी क्वेश्चनों का आंसर निकालने का सटीक तरीका आप सभी को सिखा चुके हैं। यहाँ पे इन सभी को प्रश्नों को आपको सिर्फ बता देते हैं जिससे आपको अनुमान लग सके थे किस प्रकार से प्रश्न आने वाले हैं। साथ में आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट हो गया, इसके बाद लेटर जो एप्लीकेशन होता है, सेंट्रल आइडिया, ये सभी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए। ये आपको निकालने का तरीका आप सभी को कई बार बता चुके हैं, इसलिए सिर्फ यहाँ पे आप प्रश्न देख लीजिए और ये पैसेज देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए कि who are person who cause harassment to school going girls. अब ये शब्द आप पकड़िएगा पैसेज में और सीधे उसी एक दो लाइन को उतार दीजिएगा, वही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। जैसे हरस्ट समथिंग समटाइम्स, तो यही आपका क्या हो जाएगा, एक दो लाइन बस आपको जैसे समझाए तो इस तरह आप इन प्रश्नों को देख सकते हैं, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे आप आइए राइटिंग पे, 22 नंबर का, write a letter to your friend inviting him her to attend your sister marriage. इस प्रश्न को तो हम याद कर लीजिए, आपको ये प्रश्न आपको करा चुके हैं। लेटर यदि आपको लिखने के लिए आएगा तो ये करना रहता है, या इसके अलावा देखिए आर में Write an application to the principal of your school complaining against insufficient supply of drinking water in your school. ये भी प्रश्न आपको कई बार करा चुके हैं, इसको आपको तरीका भी बता दिए हैं कि कैसे आपको एप्लीकेशन लिखने का तरीका क्या होता है, किस तरह आप लिखेंगे, ये प्रश्न आपको कई बार करा चुके हैं, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन आपका तेईस नंबर का है, ये क्वेश्चन आप देख लीजिए एक बार कि write an article on a visit to a zoo in about अस्सी से सौ वर्ड्स में देना है। ये आपका आर्टिकल होता है। देखिए आप इसे ही क्या कहते हैं, एस्से के नाम से जानते हैं ना, कि आपके पेपर में एस्से आता है तो यही होता है, आर्टिकल कहता है या बोर्ड के एग्जाम में रिपोर्ट लिखना रहता है, यही आपका क्या कहलाता है, एस्से कहलाता है। ये छः नंबर का आपका आता है। आपको यहाँ पे हिंट्स दिया रहता है, introduction, visit to the zoo, sense at the zoo, overall experience experience. देखिए इसको आप कैसे लिखेंगे, इस प्रकार से आप लिखिएगा। देखिए आपके लिए लिख के लाए हैं, बहुत सिंपल सा है और ये बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। लिखिएगा a visit to a zoo. पहले जो हिंट्स मतलब होता है कि जो यहाँ पे आपको हिंट्स दिया रहेगा उसी से आप दो तीन चार लाइन का आप तो भर लेंगे कॉपी को। पहले इंट्रोडक्शन लिखिएगा, visit to the zoo, sense of zoo, conclusion, ये जो आपका हेडिंग पहले से दिया रहता है। इंट्रोडक्शन देखिए आप a visit to a zoo के बारे में इंट्रोडक्शन कैसे लिखेंगे। इंट्रोडक्शन का मतलब होता है कि आप जो मतलब चिड़ियाघर गए, चिड़ियाघर जाने से जब कब गए थे, कब उसमें आपने क्या देखा, यही सब लिखना पड़ता है ना। लिखेंगे लास्ट संडे यानी पिछले Sunday, I with my friend went to visit Delhi zoo, it is Pragati Maidan. मतलब इसका मतलब होता है कि पिछले संडे को मैं अपने मित्रों के साथ में दिल्ली की जो चिड़ियाघर है वहाँ पे गया था, और यह जो चिड़ियाघर है कहाँ पे है, प्रगति मैदान के पास में है। इस प्रकार से आप कुछ इंस्ट्रक्शन दे देंगे दे देंगे कि चिड़ियाघर है कहाँ पे, कब गए थे और किसके साथ गए थे, ये होता है इंट्रोडक्शन। अब इसके बाद बारे में लिखेंगे विजिट टू द जू, यानी जो चिड़ियाघर है उसमें आपने क्या देखा, ठीक है, और वो आपको कैसा लगा। तो we bought tickets and went inside, it was very interesting, यानी कि हम लोगों ने टिकट खरीदा, उसके अंदर प्रवेश किया और वो हम लोग जब देखे तो वो बहुत इंटरेस्टिंग लगा। तो इस तरह आप क्या करेंगे, अपने शब्दों में इसका जवाब देंगे, ठीक है। देखिए आप अपना सेंस बताएंगे कि चिड़ियाघर जैसे आप देखें उसमें क्या क्या देखे, अपना सेंस उसमें बताना रहता है कि उसमें आपने जो जो चीज़ देखा है उसके बारे में अपने शब्दों में लिखना रहता है। तो we saw some animals and birds in cage, यानी कि हम लोगों ने जो केज था उसमें चिड़िया और एनिमल्स देखे। एट फर्स्ट सबसे पहले we went to see the animals section, मैं हम लोगों ने सबसे पहले कहाँ पे गए और क्या देखे, एनिमल सेक्शन गए और एनिमल को देखा। We saw many animals there such as lions, tigers, monkeys, zebra etc. यानी कि हम लोगों ने सबसे पहले क्या देखा, Lion, tiger, monkey, zebra etc जो एनिमल थे, बहुत सारे एनिमल को देखा। फिर इसके बाद we became very happy to see monkey jumping, यानी कि जब हम लोगों ने जंपिंग को कूदते हुए देखा और बहुत खुश हुए। वी रोड, ठीक है, वी रोड ऑन एलिफेंट, ठीक है। Then we saw the birds section, we मतलब कि फिर इसके बाद हम लोगों ने कहाँ पे गए, फिर इसके बाद हम लोगों ने चिड़िया जो पक्षियाँ थी उसके सेक्शन को देखा। वी सा पिकाक, मतलब कि हम लोगों ने पिकाक देखा, पैरट देखा, मैंने अधिक से अधिक पक्षियाँ देखे। They we are very looked very nice, यानी कि वे बहुत अच्छे लग रहे थे, बहुत अच्छा था। इस प्रकार से बहुत अच्छे लग रहे थे, बहुत अच्छा दिखाई दिया, बहुत अच्छा लगा, ये सब आपको अपने शब्दों में लिखना पड़ता है। कंक्लूजन में यानी कि आपका कंक्लूजन क्या निकलेगा वहाँ से कि वी गाट मच जॉय, यानी हम लोगों ने बहुत आनंद उठाया। टू सी द जू, मतलब कि हम लोगों ने चिड़ियाघर को देखा और बहुत आनंद उठाया, ठीक है। The zoo is very lovely place, यानी चिड़ियाघर जो, जो था बहुत अच्छा स्थान था। I like it very much, इसे बहुत ज़्यादा हम लोगों ने पसंद किया। ये था आपको अपने शब्दों में इस प्रकार से लिखना पड़ता है और यही आपका कहलाता है रिपोर्ट, या इसी को आप लोग क्या कहते हैं, एसे कहते हैं, ठीक है। ओ आर अथवा में इन दोनों में से कोई एक ही प्रश्न आपको करना रहता है। एक प्रश्न और बता देते हैं, write a report on Independence Day. तो जो इंडिपेंडेंस डे होता है उस पर हिंट्स दिया है। डेकोरेशन ऑफ स्कूल बिल्डिंग, यानी कि आप अपने बिल्डिंग के डेकोरेशन करेंगे तो उसके बारे में अपने शब्दों में लिखना रहेगा। फ्लैग होस्टिंग सेरेमनी, यानी कि जब फ्लैग झंडा फहराया जाएगा तो उसके सेरेमनी के बारे में बताना है। Signing of national anthem, culture programmes, principals speech, distribution of sweets, यानी कि जो मिठाई बांटा गया उसके बारे में, जो प्रिंसिपल थे उन्होंने कौन सी स्पीच दिया और वहाँ की कल्चर के बारे में, ठीक है, नेशनल एंथेम के बारे में आप सभी को अपने शब्दों में बताना रहता है। तो इन दोनों प्रश्नों में से कोई एक ही करना रहता है आपको। जब ये विजिट टू जू के बारे में जब लिख चुके हैं तो इसको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसका मतलब आप जानते रहिए, ठीक है, क्या होता है। देखिए अब आपके ग्रामर से संबंधित जो प्रश्न रहते हैं, आपके ग्रामर वाला जो प्रश्न होता है इसको आपको हल करा देते हैं। देखिए 24 नंबर का ए, ए, ए वाला जो क्वेश्चन है, rewrite the following sentences by changing into indirect speech. Indirect speech में चेंज करना है तो देखिए कैसे चेंज करेंगे, बहुत सिंपल सा होता है। पहले देखिए the teacher said to me comma where are you going, यहाँ पे प्रश्नवाचक शब्द वेयर है, तो आपको देखिए कैसे चेंज करेंगे इंटर, इनडायरेक्ट स्पीच में। लिखिएगा द टीचर द टीचर. जब प्रश्नवाचक शब्द रहता है तो सेड टू को किसमें चेंज करेंगे, आस्क्ड में चेंज होता है, A S K E D asked में चेंज हो जाता है। और यहाँ पे मी है तो मी लगेगा। इन्वर्टेड कामा हटाने के लिए क्या लगाएंगे, डट लगाएंगे। क्या लग जाएगा, अ, यहाँ पे क्या लगेगा, देखिए इन्वर्टेड कामा हटाने के लिए डट नहीं लगता है। जो यहाँ पे प्रश्नवाचक शब्द रहता है यही प्रश्नवाचक शब्द यहाँ पे रहेगा, वेयर है तो वेयर रहेगा, ठीक है, वेयर लग जाएगा। फिर यहाँ पे ध्यान दिए आर you going है तो ये क्या हो जाएगा, आई जो रहेगा ना, मतलब कि यू जो है ये यू आपके ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज हो जाता है। तो यू जो होता है मी के अनुसार क्या चेंज होगा, तो ये हो जाएगा आपका आई में होगा। ये आपका आर है तो आपका आर जो होता है वाज वेयर में चेंज होता है, तो आई के साथ में किस में लगेगा, वाज हो जाएगा, वाज। यहाँ पे गोइंग है तो गोइंग हो जाएगा, गोइंग, और यहाँ पे, अ, क्या है, फुल स्टॉप हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, फुल स्टॉप। इसका मतलब the teacher asked me where I was going, ये होगा आपका क्या, इनडायरेक्ट स्पीच। अगला देखिए, ठीक है, देखिए ये दो नंबर का रहता है, सिर्फ एक लाइन लिखेंगे दो नंबर मिल जाएगा आपको। जो तरीका बता रहे इसको आप जरूर सीख लीजिए। अगला देखिए, change the following into passive voice. Passive voice में चेंज करना है, सिंपल सा है, कैसे चेंज करेंगे देखिए, ही ऑलवेज हेल्प मी, ठीक है, ही ऑलवेज हेल्प मी है तो जो यहाँ पे आपका क्या रहता है ऑब्जेक्ट रहता है, तो इसको सब्जेक्ट के रूप में बनाएंगे तो मी का सब्जेक्ट बनाएंगे तो आई हो जाएगा। अब देखिए ये कौन सा टेंस है आपका, जब टेंस देखेंगे तो यस लग, लगा है तो इसका मतलब हो जाएगा कि प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस है, तो इसे किस में चेंज करेंगे, प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस का रहता है तो इसको इसके साथ में सहायक क्रिया क्या होता है, इज एम आर लगता है, तो आई के साथ में क्या लग जाएगा आपका, एम लगेगा, तो I am हो जाएगा। यहाँ पे ऑलवेज होता है, यहाँ पे ऑलवेज लगा लीजिए, always, always, I am always लग जाएगा। और वर्ब का हमेशा कौन सा फॉर्म लगता है, थर्ड फॉर्म लगता है, इस चीज़ ध्यान दीजिएगा। हेल्प है तो क्या हो जाएगा, थर्ड फॉर्म हेल्प का, हेल्प का थर्ड फॉर्म हेल्प्ड हो जाएगा, हेल्प्ड, ठीक है। फिर इसके बाद बाय लगाइएगा, जो यहाँ पे सब्जेक्ट रहेगा उसको ऑब्जेक्ट के रूप में चेंज कर दीजिएगा, तो ही का क्या हो जाएगा, हिम हो जाएगा। ये बन गया आपका क्या, पैसिव वॉइस। इस पर पूरा दो नंबर आपको टोटल मिल जाएगा। तो ये तरीका आप सीख लीजिए, जो जैसे बता रहे हैं इस तरह आप दो तीन क्वेश्चन का प्रैक्टिस कर लीजिए, ये दो नंबर का क्वेश्चन रहता है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अब अगला नंबर जो सी वाला क्वेश्चन है, पंक्चुएट द फॉलोइंग। आपको क्या लगाना है, पंक्चुएट लगाना है, यानी पंक्चुएशन का प्रयोग करना है। पंक्चुएशन का मतलब कामा कहाँ पे रहेगा, इन्वर्टेड कामा कहाँ पे रहेगा, कहाँ पे आपका कैपिटल लेटर रहेगा, कहाँ पे क्वेश्चन मार्क रहेगा, ये आप सभी को ध्यान देना पड़ता है। तो देखिए इसको कैसे बनाएंगे आप, यहाँ पे ध्यान दीजिए। देखिए the teacher said to me do not waste your time. तो देखिए यहाँ पे क्या है आपका कि द टीचर है ना, यहाँ पे ध्यान दीजिए द टीचर, तो पहला लेटर तो आपका कैपिटल में रहेगा, तो द टीचर है तो टीचर, पहला लेटर हमेशा कैपिटल में बनाइएगा ना, ये चीज़ को ध्यान दीजिएगा। द टीचर सेड टू तो सेड टू रहेगा, सेड टू। अब यहाँ पे क्या कीजिएगा, सेड टू मी है तो सेड टू मी कर लीजिएगा और कामा लगाइए, फिर इन्वर्टेड कामा लगा दीजिएगा, ठीक है। देखिए इन्वर्टेड कामा यहाँ पे लगा लिया आप, ठीक है। इस तरह इन्वर्टेड कामा लगता है, इस चीज़ का ध्यान रखो, कामा इस तरह से, ठीक है। अब देखिए इसके बाद डू नॉट वेस्ट, जैसे ही इन्वर्टेड कामा के अंदर वाला शब्द लिखें तो पहला लेटर हमेशा कैपिटल में हो जाएगा डू, ठीक है, नॉट वेस्ट, वेस्ट हो जाएगा योर टाइम, और यहाँ पे फुल स्टॉप इन्वर्टेड कामा आपका बंद, ये हो गया आपका। और इस तरह लिखते हैं तो इस पर भी दो नंबर आपको मिलता है, ठीक है। देख लीजिए तो छः नंबर, जो छः प्रश्न आपका ग्रामर का रहता है, बस एक एक लाइन लिखना रहता है, छः नंबर आपको आसानी से मिल जाता है। बस जो तरीका बताएं तरीका आप सीख लीजिए। अगला देखिए चार नंबर का आपका रहता है translate the following into English, यानी इंग्लिश में ये हिंदी में दिया है, इंग्लिश इसे इंग्लिश में चेंज करना है। चलिए इसको भी चेंज करके आपको बताते हैं। देखिए आपका है कि भारत तेज़ी से उन्नति कर रहा है, तो देखिए इसका बनाते हैं यहाँ पे, ट्रांसलेट करते हैं इसको इंग्लिश में, तो भारत का क्या हो जाएगा, India, I N D I A, India. अब सीख लीजिए, ठीक है। ये चार नंबर का प्रश्न रहता है। तो इंडिया इज डेवलपिंग, क्या हो जाएगा, इंडिया इज डेवलपिंग, लोपिंग, ठीक है, डेवलपिंग वेरी फास्ट, क्या लिखेंगे, very fast, very fast, developing very fast. यहाँ पे फुल स्टॉप लगाइएगा। यह एक प्रगति, यह एक प्रगतिशील देश है, तो क्या लगाएंगे, यह एक प्रगतिशील, यहाँ पे लगाएंगे it is a, it is a लगाएंगे, डेवलपिंग, डेवलपिंग, डेवलपिंग हो गया, डेवलपिंग। फिर इसके बाद कंट्री, कंट्री, ठीक है, डेवलपिंग क्या हो जाएगा, कंट्री हो जाएगा। और फुल स्टॉप कर दीजिएगा। जनसंख्या और बढ़ती कीमत बड़ी समस्या है। देखिए अब क्या लिखेंगे कि पॉपुलेशन एंड इंक्रीजिंग, क्या जनसंख्या क्या होता है, population, P O P U lation, population and, and देखिए पॉपुलेशन एंड, ठीक है, इंक्रीजिंग, देखिए I N C R E A S I N G, increasing and, and फिर इन देखिए एंड लगाएंगे। फिर इसके बाद आप लगाइएगा प्राइसेस, प्राइसेस आर बिग, बड़ी की क्या हो जाएगा, बिग हो जाएगा, समस्या का प्रॉब्लम क्या हो जाएगा, प्रॉब्लम्स, लेम्स, प्रॉब्लम्स, ठीक है, फुल स्टॉप कर दीजिएगा। देखिए population and increasing and prices are big problems, full stop. यदि हम इन्हें नियंत्रित कर लें, ठीक है, यदि इफ हो, यदि क्या हो जाएगा, इफ हो जाएगा, इफ देखिए यदि का क्या हो जाएगा, इफ हमको हो जाएगा we, तो if we take control, take control, take control, ठीक है, ओवर देम, ओवर देम, ठीक है। देखिए अब यहाँ कामा है तो कामा कर लीजिए, तो हमारा देश महान बन सकता है, तो देन, देन लगाइएगा, देन अवर कंट्री मतलब हमारा देश, our country, our country can become, be become great, become great, ठीक है। देखिए इस प्रकार से आपको क्या करना रहेगा, हिंद, अ, हिंदी का इंग्लिश में ट्रांसलेट करना रहेगा। देखिए भारत तेजी से उन्नति कर रहा है तो India is a developing very fast लिखेंगे। यह एक प्रगतिशील देश है तो it is a developing country लिखेंगे, फुल स्टॉप। जनसंख्या और बढ़ती कीमतें बड़ी समस्या है, तो पॉपुलेशन एंड पॉपुलेशन बढ़ती क्या होता है, इंक्रीजिंग, ठीक है, इंक्रीजिंग, ठीक है, and prices are big problems, full stop. यदि हम इन्हें नियंत्रित कर लें, if we take control over them, comma, फिर तो हमारा देश महान बन सकता है, then our country can become great, ठीक है। ये हो गया आपका इसका इंग्लिश में, ठीक है। तो ये ग्रामर के जितने भी क्वेश्चन थे आप सभी को कराए हैं। अब आगे देखिए 25 नंबर का, ये आपके सभी बुक के क्वेश्चन है, आप सभी को बता देते, इन प्रश्नों को साथ में तैयार कर लीजिएगा। पहला है why was Lencho angry when the, uh, receive ना, he received the letter, यानी लेंचो बहुत क्रोधित था। क्यों क्रोधित था? तो पूछ रहा कि जब, मतलब कि जब वह लेटर को प्राप्त किया तो लेंचो बहुत क्रोधित क्यों था। तो ये आपको क्या करना है, इसका आंसर आपको इंग्लिश में 30 से 40 वर्ड में लिखना रहता है। टोटल ये तीन तीन नंबर के 6 नंबर के क्वेश्चन रहते हैं ओवर। तो what according to Mandela is true freedom, इन दोनों शब्दों में, दोनों प्रश्नों में से किसी एक का ही देना है। अगला प्रश्न देख लीजिए, why does Anne Frank think that paper has more patient than people, O R. इसके अलावा how do the people of Coorg different from the Hindus mainstream, इन दोनों प्रश्नों में से एक प्रश्न का आंसर देना है। आप इन सभी प्रश्नों को एक बार देख के ही बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा, ठीक है। ये सभी इंपॉर्टेंट एकदम क्वेश्चन है। अगला देखिए कि answer any one of the following about 60 word, यानी 60 वर्ड में इसका आंसर देना है। देखिए ये प्रश्न बता रहे हैं, ये भी प्रश्न आप कॉपी में मतलब कि आप बुक से देख के जाइएगा कल। Do you think Valli enjoyed her first bus ride, give example from the lesson to support your answer. इसके अलावा Why was Kisa Gotami in so much grief, what did the learn in end. इन दोनों प्रश्नों में से एक ही प्रश्न का आंसर देना था, टोटल चार नंबर का प्रश्न था। अगला देखिए ट्वेंटी सेवन का, why does the poet hold with those who favour fire, ये तीन नंबर का प्रश्न है। ओ आर राइट फोर लाइंस, यानी कि चार लाइन का आपको पोयम लिखना रहता है ना, तो आप ऐसा कीजिएगा पोयम ही लिख के चले आइएगा, चार लाइन का पोयम याद कर लीजिएगा, आप बोर्ड के एग्जाम में लिख के चले आइएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, ठीक है, यहाँ पे दिया है कि write the central idea of any one of the following poem in about चालीस से पचास वर्ड, तीन नंबर का रहता है। एनी वन का मतलब होता है कि तीन दिया है, तीन आप तीन में से एक का सेंट्रल आइडिया लिखना रहता है। जैसे पहला दिया है कि a tiger in the zoo. देखिए सेंट्रल आइडिया आप कैसे लिखेंगे, तो देखिए आप इस प्रकार से संक्षेप में आपके लिए लिखे हैं, आप इसको लिख लीजिए, इसे याद कर लीजिए। Central idea a tiger in the zoo लिखिएगा, लिखिएगा इन दिस पोएम, इस पोएम में the poet is trying to contrast a tiger in the zoo with the tiger in its real natural habitat in order to show the contract contraction. The poet shift the sense from the jungle to the zoo. The poet wants to show the difference between the two environments. तो ये आपको संक्षेप में लिखे हैं, आप इसका सेंट्रल आइडिया याद कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा देखिए आपसे डस्ट ऑफ स्नो है, तो डस्ट ऑफ स्नो को थोड़ा सा दिखा देते हैं। इसका सेंट्रल आइडिया आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, देख लीजिए। Thief become friend of Anil become he sorry, देखिए यहाँ पे सेंट्रल आइडिया ये है आपका central idea dust of snow का, ठीक है। अब देखिए इसका सेंट्रल आइडिया लिखना रहेगा तो कैसे लिखेंगे, the poem express the significance of small thing in changing one's attitude, the poet appreciated the beauty of the, ठीक है, snowflakes which change his mood and saved many precious moment from being wasted away. The crow shakes off the snow dust from the hemlock tree the same way, way one can shake off the sadness from one's heart. तो ये आपका क्या था, आपको देखिए करना तो एक ही रहता है, लेकिन आपको दो दिखा दिए हैं जिससे आप दोनों में से कोई एक भी आपको बोर्ड के एग्जाम में आता है तो आप लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए उनतीस नंबर का answer any one of the following in about तीस से चालीस वर्ड में देना रहेगा, पहला और दूसरा दो प्रश्न है, दो प्रश्न में से एक का आंसर आपको देना रहेगा, ये तीन नंबर का रहता है। Who was responsible for the poor condition of Tricki, what were the reason of Matilda's unhappiness, इन दोनों में से किसी एक का आंसर आपको बोर्ड के एग्जाम में देना रहेगा। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट देख लीजिए कि answer any one of the following in about साठ वर्ड में देना है, ये चार नंबर का प्रश्न है।
आपका है कि give a character sketch of Matilda, यानी मटिल्डा के कैरेक्टर स्केच आपको बताना है, या इसके अलावा describe the role of Bholi's teacher in her life, ठीक है, भोली के जो टीचर है उसके लाइफ में उसका क्या रोल है इसके बारे में आप बताइए। दो प्रश्नों में से एक प्रश्न का आंसर आपको देना है। सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी को बता चुके हैं और ग्रामर के जो क्वेश्चन थे आप सभी को ग्रामर के क्वेश्चन कराए हैं। अभी तक नहीं देखे तो जाके ग्रामर वाले जो सेक्शन है डायरेक्ट इनडायरेक्ट पंक्चुएशन और आप हिंदी से इंग्लिश में कैसे चेंज करेंगे सब आपको बता चुके हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।